पायल का हुआ एक्सिडन् या कृश की नाराजगी को दूर करने के लिए है यह सब पायल का प्लान कले स्टीविविशोए.. Alsoफ नाराजगी की वज़े बिंद्या की साज़िश देसल होता कुछ यूँ है कि क्रिश पायल को मिलने बुलाता है और पायल क्रिश से मिलने नहीं पहुँचती है पायल की जगे पहुँच जाती है बिंदिया और क्रिश और बिंदे की बीच में कुछ रोमैंटिक मोमेंट्स देखने को मिलते है लेकिन क्रिश ये नहीं चाहता था जिसके वज़े से वो पायल से नाराज है पायल से बात नहीं कर रहा है पायल क्रिश को मना रही है लेकिन क्रिश मान नहीं रहा है अब upcoming episode में हम सभी देखेंगे गुस्से में पायल घर से कार लेकर निकल गई है पायल की गुस्से को देखकर क्रिश और बिंदिया को लगता है कि शायद पायल कुछ गलत करने वाली है और क्रिश और बिंदिया भी निकल जाते हैं पायल के पीछे-पीछे लेकिन इससे पहले कि बिंदिया और कृष पायल को रोक पायल का एक्सिडेंट हो जाता है और पायल अब बेहोश है अब यहाँ पर कृष और बिंदिया तुरन पहुंचते हैं पायल को बचाने की कोशिश करते हैं पायल को कार से बाहर निकालते हैं बिन्दिया को भी पाइल की फिक्र हो रही है पाइल की हालत ठीक नहीं है लेकिन जैसे ही पाइल को होश आता है पाइल बिन्दिया को बोलती है कि तुम मुझसे दूर रहो अभी देखना इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि क्या ये सब नाटा किसी लिए था ता कि पायल क्रिश को मना सके या फिस अच्छ में हो गया है पायल का आक्सिडेंट आपका क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथ ही टेलेविजन से जुड़ी सबी लेटरस्ट अपडेट के लिए सबस्क्राइब करें हमारे चानल को